जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। जैसा कि दोस्तों आपको पता चल गया है और पटना हाईकोर्ट ने जो है डाइट पीटीसी को जो है खारिज कर दिया गया है और इस केस के बारे में मैंने पहले ही आप लोग को अपडेट बताया था। यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये केस था, यहाँ पर आप देखेंगे केस नंबर था C W J C eight one one nine one one nine oblique दो हज़ार बीस। यहाँ पर देखेंगे ये केस का दोस्तों यहाँ पर करंट पोजीशन देखेंगे तो ये डिसमिस हो गया है और नीचे में आएंगे तो ये छः अप्रैल को एक ऑर्डर आया है जो कि मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑर्डर आया है जो कि मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका पूरा बताऊंगा। और इस वीडियो में दोस्तों बहुत सारे अपडेट यहाँ पर बात करेंगे। <clears throat> जैसा कि इस न्यूज़ के बारे में आपको पता चल गया होगा, सरकारी ट्रेनिंग कॉलेज को प्राथमिकता नहीं, ये आज के अखबार के माध्यम से अपडेट निकल के आया है जो कि मुजफ्फरपुर से अपडेट आया है। क्या कुछ अपडेट आ रहा है सारा इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर देखेंगे। <clears throat> यही खबर है, देख सकते हैं लिखा हुआ है सरकारी ट्रेनिंग कॉलेज को प्राथमिकता नहीं, ये देख सकते हैं जो कि पटना हाईकोर्ट में जो ऐसे खारिज कर दिया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे तो सारा कुछ लिखा हुआ है। साथ में दोस्तों अब upload करने होंगे <clears throat> थ्री पॉइंट फाइव लाख शिक्षकों के सर्टिफिकेट और इसके लिए जो है पोर्टल तैयार हो गया है और ये आज का लेटेस्ट अपडेट है। और जो कि चौरानवे हज़ार शिक्षक अभ्यर्थियों को भी upload करना पड़ेगा, क्योंकि पहले ही कहा था कि पोर्टल पर जो है जितने भी टीचर का सर्टिफिकेट है उसे upload करना पड़ेगा। यानी ये ना समझे कि ये ऑनलाइन बहाली होगी, लेकिन आपकी जो सर्टिफिकेट होगी वो जो है आपको upload करना होगा। और ये बहाली जो होगा ये ऑफलाइन ही हो रहा है और काउंसलिंग के माध्यम से, यानी काउंसलिंग कैंप काउंसलिंग के माध्यम से होगी, लेकिन आपको जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको जो है पोर्टल पर upload करना पड़ेगा। देख सकते हैं पोर्टल पर नियोजन इकाई का मेधा सूची भी upload होगा। और आगे यहाँ पर देख सकते हैं प्रदेश के साढ़े तीन लाख शिक्षकों का शैक्षणिक प्रमाण पत्र अगले हफ्ते से upload करना होगा, यानी जो भी है वो जो है upload करना पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हैं इतना शिक्षकों का फोल्डर गायब था। हम्म। और यहाँ पर देख सकते हैं थ्री पॉइंट फाइव लाख टीचर का सर्टिफिकेट होगा upload. और ये दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट आ रहा है जो कि बिहार शिक्षक बहाली से संबंधित। और यहाँ पर दोस्तों देख पा रहे होंगे सरकार के फरमान से गुस्से में छात्र छात्र दी आंदोलन की चेतावनी ए I F यहाँ पर देख सकते हैं कोरोना का से स्कूल बंद को लेकर। और यहाँ पर दोस्तों एक जो है पोस्ट आया है जो कि शिक्षा मंत्री के द्वारा कि माननीय मुख्यमंत्री जी कैबिनेट बैठक में गेस्ट फैकल्टी के मानदेय में बढ़ोतरी प्रदेश के विश्वविद्यालय और महाविद्यालय में कर रहे इतना अतिथि अंशकालीन शिक्षकों को बड़ी राहत यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि <clears throat> कल ही इसका आया है। और दोस्तों ब्लाइंड केस को लेकर मैंने कल ही अपडेट आप लोग को बताया था कि पप्पू सर के द्वारा एक ट्वीट किया गया था कि माननीय चीफ जस्टिस जो सर संजय कोरल के जगह जो है आप चीफ जस्टिस शिवाजी पांडे और जस्टिस अश्विनी कुमार जो है एलपीए केस की सुनवाई करने की जिम्मेवारी दी गई है और इसका अब शिक्षा विभाग पर डिपेंड करता है कि अब क्या होगा। और एक ये अपडेट आ रहा है यहाँ पर जिला समस्तीपुर से कि फर्जी अंकपत्र के आधार पर शिक्षक पद पर बहाल हुए आरोपित को तीन साल का कारावास। यहाँ पर देख सकते हैं जो कि समस्तीपुर से आ रहा है। यहाँ लिखा हुआ है कि फर्जी अंकपत्र के आधार पर शिक्षक पद पर बहाल आरोपित तीन साल का। तो दोस्तों ऐसा गलती ना करें, नहीं तो आपको भी भुगतना पड़ेगा, क्योंकि ये जो है ऑनलाइन मोड के माध्यम से आपका जो है डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन होगा। ये ना सोचे कि ऑनलाइन मोड में बहाली होगी, ये ऑफलाइन काउंसलिंग के माध्यम से ही होगी। यहाँ पर देख सकते हैं चीफ जस्टिस का जो हुआ है, यानी प्रदेश के तीन लाख शिक्षकों को जो है प्रमाण पत्र upload करना होगा। तो इन सारी अपडेट को यहाँ पर देखेंगे तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर देख दोस्तों देख सकते हैं ये अपडेट है जो कि आज का यहाँ पर सरकारी ट्रेनिंग कॉलेज को प्राथमिकता नहीं, और ये बिहार शिक्षक बहाली से संबंधित है। और इसमें जो दोस्तों और जो है इसमें केस है, जैसे सीटेड एक्ट है जो कि अप्रैल मई में उसकी सुनवाई है, और जो मुख्य केस है और जो <clears throat> ब्लाइंड केस, वो ब्लाइंड केस जो है आपका सुनवाई कब होगा इसका कोई अभी खबर नहीं चला है पता, और आने पर ही आपको जो है सूचित की जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि शिक्षक बहाली में सरकारी टीचर के ट्रेनिंग कॉलेज के अभ्यर्थियों को अलग से कोई प्राथमिकता नहीं मिलेगी। डीएलएड अभ्यर्थियों की अपील को हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है। यानी डाइट के माध्यम से जो सरकारी माध्यम से किया हुआ था, ये मुद्दा था 2011 पास अभ्यर्थी, इसने जो है चौरानवे हज़ार सीट पर जो है रिजर्व, यानी उसे जो है रिजर्व मतलब पहले उसे लिया जाए, यानी चौरानवे हज़ार में समझ सकते हैं इतनी बड़ी मात्रा में, तो ये कोर्ट ने जो है खारिज कर दिया गया है और हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है। कोर्ट के आदेश आदेश अनुसार निजी एवं सरकारी दोनों ही टीचर ट्रेनिंग कॉलेज के अभ्यर्थियों को समान दर्जा दिया जाएगा, यानी इसमें समान रूप से आ, मिलेगा। यानी चौरानवे हज़ार में जो ही है, चाहे आप कहीं से भी ट्रेनिंग किए हुए हैं, आपको समान रूप से, जैसे प्राथमिकता रद्द हो गया, तो उसी प्रकार जो है ये भी जो है खारिज कर दिया गया है पटना हाईकोर्ट के द्वारा, और अभ्यर्थियों को जो है एक समान दर्जा मिलेगा।
सरकारी संस्थान डाइट पीटीसी से ट्रेनिंग करने वाले प्रशिक्षुक ने सरकारी नौकरी में कुछ प्रतिशत प्राथमिकता की मांग करते हुए हाईकोर्ट हाईकोर्ट या हाईकोर्ट में दायर की थी, याचिका दायर की थी। हाईकोर्ट ने इसको खारिज कर दिया। अब न्यायालय के फैसले के अनुसार सभी सरकारी एवं निजी संस्थानों में ट्रेनिंग वालों को एक साथ जो है मौका यानी दिया जाएगा। मामले में बिहार राज्य सेवा पूर्व प्रशिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष अध्यक्ष श्री राज समेत अन्य अभ्यर्थियों ने कहा कि इससे हमें निराशा हाथ लगी है। हम लोग मेधा सूची के आधार पर तमाम आरक्षण नियमों का पालन करते हुए सरकार की ओर से प्रशिक्षण प्राप्त किए हैं। इन संस्थानों से अधिक गुणवत्ता प्रशिक्षु निकलते हैं और इसीलिए हमें प्राथमिकता मिलनी चाहिए। सरकार को गुणवत्ता जो है शिक्ष शिक्षण बहाल के लिए सरकारी संस्थान के प्रशिक्षु को विशेष प्राथमिकता के तहत बहाल करना चाहिए। यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनका कहना है। तो यहाँ पर दोस्तों डाइट पीटीसी देख सकते हैं पूरी तरह से जो है खारिज हो गया है, यानी डीएलएडी अभ्यर्थियों की अपील को हाईकोर्ट ने कर, कर दिया खारिज और निजी और सरकारी ट्रेनिंग कॉलेज को अभ्यर्थियों का एक समान दर्जा मिलेगा। तो दोस्तों एक बड़ी अपडेट आ रही है और अपडेट आ, और एक अपडेट आ रहा है कि पोर्टल पर नियोजन जो है अपलोड करना पड़ेगा, यानी इसमें चौरानवे हज़ार अभ्यर्थियों को भी इसमें इस पोर्टल पर अपलोड करना पड़ेगा। अपलोड होंगे थ्री पॉइंट फाइव लाख शिक्षकों के सर्टिफिकेट। पोर्टल तैयार हो गया है, उस पर जल्द ही पंचायती राज एवं नगर निकायों के शिक्षकों के सर्टिफिकेट अपलोड करने की प्रक्रिया शुरू होगी। राज्य में पंचायती राज नगर निगम शिक्षकों की संख्या तकरीबन साढ़े तीन लाख है। ये शिक्षक तकरीबन साढ़े आठ लाख नियोजन इकाई है और साढ़े आठ लाख नियोजन इकाई है। इसके मद्देनज़र पोर्टल पर जो है न्यू अपलोड करना पड़ेगा, अपलोड मतलब होगा और इसके साथ ही मेधा सूची भी अपलोड करना। आपको बता दूँ कि शिक्षक नियुक्ति के लिए नियोजन इकाई द्वारा उपलब्ध रिक्तियों के विरोध में अभ्यर्थियों से आवेदन लिया जाते हैं, आवेदन लिए जाते हैं। उसके बाद तय प्रक्रिया प्रक्रिया के तहत अभ्यर्थियों की मेधा सूची बनती है और मेधा सूची से ही नियोजन इकाई चयन अभ्यर्थियों के शिक्षक पद करते हैं। इसीलिए शिक्षकों के सर्टिफिकेट के साथ ही नियोजन इकाई की अब तक मेधा सूची भी अपलोड होगी, जिसके शिक्षक नियुक्ति हुए हैं, जिससे शिक्षक नियुक्ति हो। शिक्षा विभाग का यह पोर्टल एनआईसी के सहयोग से तैयार हुआ है। और ये दोस्तों जो एनआईसी की वेबसाइट है, यानी जैसे हर एक जिला का एनआईसी की वेबसाइट है, जहाँ पर जो है शिक्षक बहाली में जो final list, merit list upload किया जाता है, उसी के सहायता से यहाँ पर तैयार हो रहा है। यानी शिक्षा विभाग का यह पोर्टल एनआईसी के सहयोग से अपलोड हुआ है। इस पोर्टल के अस्तित्व में आने को भी अपनी अलग कहानी है। दरअसल उच्च न्यायालय के आदेश पर पंचायती राज एवं नगर निकाय शिक्षकों के सर्टिफिकेट की जांच विजिलेंस कर रही है। पटना उच्च न्यायालय ने वर्ष वर्ष ने वर्ष बे वर्ष 2015 में नियोजन इकाई द्वारा बहाल शिक्षकों के सर्टिफिकेट की विजिलेंस जाँच का आदेश दिया था और जाँच के दायरे में 2016 से 15 तक बहाल शिक्षकों करीब एक लाख तीन हज़ार सर्टिफिकेट फोल्डर अप्राप्त है मतलब अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है। इसके मद्देनज़र पटना उच्च न्यायालय के आदेश के अनुपालन में शिक्षकों के सर्टिफिकेट की जाँच के लिए पोर्टल तैयार किए जो है तैयार निर्णय शिक्षा विभाग का पोर्टल तैयार करने में शिक्षा विभाग की एनआईसी का सहयोग लिया है। अब वेब पोर्टल तैयार है और वेब पोर्टल भी जो है तैयार है, यानी अगले हफ़्ते से जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। अब पोर्टल पर शिक्षकों के सर्टिफिकेट एवं नियोजन इकाई की मेधा सूची अपलोड को लेकर शिक्षा विभाग आदेश जारी करने की तैयारी में है। विभाग के आधिकारिक सूत्रों के माने तो 2006 से 15 तक नियोजन इकाई में बहाल सभी शिक्षकों के पोर्टल पर अपने सर्टिफिकेट अपलोड करने होंगे और पोर्टल पर सर्टिफिकेट अपलोड करने के लिए समय सीमा तय होगी। तय सीमा के अंदर ही पोर्टल पर सर्टिफिकेट अपलोड नहीं होगा और इसके लिए जो है एक टाइम डेडलाइन बनाया जाएगा, यानी इतना समय तक आपको दिया जाएगा। नहीं करते हैं तो पोर्टल पर अपलोड नहीं होगा सर्टिफिकेट और उसकी जो सेवा है स्वतः रद्द माना जाएगा। शिक्षकों के मामले में यह मामला उनकी नियुक्ति की वैधता से संबंधित नहीं कहा है। ऐसी आगे कहना कि ऐसे में उसकी नियुक्ति की प्रथम दृष्टि अवैध अनियम मानकर कार्रवाई की जाएगी। यानी प्रदेश के साढ़े तीन लाख शिक्षकों को जो है अगले हफ़्ते से पोर्टल पर जो है अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हैं 2015 में पटना उच्च न्यायालय के आदेश पर निगरानी विभाग 2006 से 2015 तक शिक्षक शिक्षक प्रशिक्षण प्रमाण पत्र नियोजन फोल्डर जाँच शुरू की थी, लेकिन नियोजन इकाई इतना फोल्डर को जो है निगरानी टीम उपलब्ध नहीं कराई है। तो यहाँ पर एनआईसी के वेबसाइट पर जो है साढ़े तीन लाख शिक्षकों को जो है अब अपने शैक्षणिक प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र अपलोड करना पड़ेगा। तो एक बहुत बड़ी एक अपडेट आ रही थी जो आपके साथ शेयर करना था। कुछ भी अपडेट आएगा आप लोग के बीच जो है शेयर किया जाएगा। और ब्लाइंड को केस को लेकर अभी मेंशनिंग को लेकर कोई अपडेट नहीं आया है। जैसे दोस्तों कुछ अपडेट आता है आप लोग के बीच शेयर किया जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।